Hello everyone, you are watching YouTube channel online Education. I am Assistant Professor Parveen Thakur. आज है दिनांक सात छः दो हज़ार बाईस। आज कंडक्ट किया गया एचपीयू यूनिवर्सिटी के द्वारा HPU Political Science Entrance 2022। तो इसकी प्रोविजनल आंसर की मैं आप लोगों के बीच रख रहा हूं, क्योंकि एचपीयू कोई ऑफिशियल आंसर की जारी नहीं कर सकता है। और इस आंसर की में बहुत सारे प्रश्न जो है, सारे के सारे प्रश्न ऑथेंटिक सोर्सेज से लिए गए हैं। फिर भी अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर आप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आपने जो है एमएससी जूलॉजी, इसके अलावा केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, एमकॉम की अगर आपने आंसर की नहीं देखी है तो आप वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आने वाले जो भी एंट्रेंस एग्जाम है एचपीयू के, मेरे चैनल पर आपको आंसर की मिल जाएगी। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें ताकि उनको इसका बेनिफिट मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न जो पूछा गया था एचपीयू एंट्रेंस 2022 में पॉलिटिकल साइंस का ये एंट्रेंस था, निम्नलिखित में से कौन ए थ्योरी ऑफ जस्टिस के लेखक है? तो ए जस्टिस ऑफ थ्योरी के लेखक जो है, who among the following is the author of the text a theory of justice, तो ये है जॉन रॉल्स। तो एक का आंसर जो है एक रहेगा। दो नंबर प्रश्न पूछा गया था, संप्रभुसत्ता के अद्वैतवादी सिद्धांत के लिए किसको जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? तो दो का जो राइट आंसर है that is John Austin. John Austin को जो है थ्योरी ऑफ सोवरेनिटी के साथ जो है मोनेस्टिक थ्योरी जो है सोवरेनिटी की, वो जॉन ऑस्टिन ने दी है। Hundred one percent right answer है। थर्ड नंबर प्रश्न पूछा गया था, who among the following is the author the Leviathan, निम्नलिखित में से जो है लेवियाथान के लेखक कौन है? तो जो लेवियाथान लिखी गई है पुस्तक, ये लिखी गई है थॉमस हॉब्स के द्वारा। इसमें इन्होंने अपना सोशल कॉन्ट्रैक्ट दिया है। तो तीन का राइट आंसर रहेगा सी। चार नंबर प्रश्न पूछा गया था, समय के साथ समाज का परिवर्तन का विश्लेषण करने के लिए कार्ल मार्क्स ने किस कार्यप्रणाली का प्रयोग किया? Which methodology did Karl Marx employ in analysing the change of society over time? तो चार का जो राइट आंसर है that is B. इन्होंने जो है हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म का, ऐतिहासिक भौतिकवाद का इन्होंने प्रयोग किया। पांच नंबर प्रश्न जो पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी पाठ्य पुस्तक प्लेटो द्वारा लिखी गई है? Which among the following text is authored by Plato? तो प्लेटो ने जो पुस्तक लिखी है that is सी। पांच का आंसर जो है सी है, रिपब्लिक लिखी गई है, जिसको जो है एजुकेशन पर लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ माना गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इसमें पूछा गया था आपको HPU Political Science Entrance 2022 में, राजनीति विज्ञान को व्यावहारिक क्रांति के जनक के रूप में किसे माना जाता है? Who is known as the father of behavioural revolution in political science? तो ये है आपके पास डेविड ईस्टन। छह का राइट आंसर जो है ए रहेगा। डेविड ईस्टन जो है बिहेवियरल जो अप्रोच नाइनटीन फोर्टीज में आती है, इसके जो है जनक इनको माना जाता है। सेवन नंबर प्रश्न पूछा गया था, भारतीय संविधान के कौन से खंड में मौलिक अधिकार शामिल है? Which section of Indian constitution contain fundamental rights? तो फंडामेंटल राइट्स जो भारतीय संविधान है वो भाग तीन, भाग तीन अनुच्छेद चौदह से बत्तीस में नागरिकों को जो है फंडामेंटल राइट्स जो है दिए गए हैं, मौलिक अधिकार दिए गए हैं। एट नंबर प्रश्न पूछा था, which of the following is a parliamentary form of government? तो इसका जो राइट आंसर है ए का एट नंबर क्वेश्चन का that is UK. UK की पार्लियामेंट को विश्व की सभी संसदों की जननी भी कहा जाता है। आठ का सही आंसर जो है सी रहेगा हमारे पास, राइट आंसर यूनाइटेड किंगडम या ब्रिटेन आप इसको कह सकते हैं। नाइन नंबर प्रश्न पूछा था, भारत का संविधान किस दिन लागू हुआ? यदि आपने मेरा इंडियन पॉलिटी का जो है लेक्चर देखी होंगे तो उसमें ये प्रश्न मैंने बताया था, केम इनटू फोर्स। तो नौ का जो राइट आंसर है that is a, 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान जो है फोर्स हुआ था। इस दिन लोगों ने अपने ऊपर इसको लागू किया था, तो राइट आंसर ए होगा यहाँ पर। दस नंबर प्रश्न पूछा गया था, भारत के संविधान की ड्राफ्टिंग समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो very simple, who is the chairman of the drafting committee? तो ये थे हमारे पास जो है doctor Bhimrao Ambedkar. Bhimrao Ambedkar right answer जो है दस प्रश्न का होगा सी। ग्यारहवां नंबर प्रश्न जो पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन भारत का मौलिक अधिकार नहीं है? Which one of the following is not a fundamental right in India? तो ग्यारह का जो राइट आंसर है that is C, right to work, ये एक फंडामेंटल राइट नहीं है। राइट टू इक्वालिटी राइट है, राइट टू एजुकेशन भी है, आर टी दो हज़ार एक में आया था, सॉरी एटी सिक्स अमेंडमेंट 2002 में जो आया था। Right to freedom of religion 25 से 28 में आपके पास है। तो यहाँ पर जो है राइट टू वर्क, ग्यारह का आंसर जो है सी रहेगा। बारह नंबर प्रश्न जो पूछा है, निम्नलिखित में से कौन नारीवादी विचारक है? Who among the following is a feminist thinker? तो इसका जो राइट आंसर है, बारह का जो राइट आंसर है that is D, Mary Wollstonecraft, इनको जो है फेमिनिस्ट थिंकर माना जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा गया था इसमें thirteen number, the fundamental duties are mention in which part of constitution? अगर आपने मेरी इंडियन पॉलिटी की वीडियो देखी होगी तो उसमें ये मेंशन था। भारत के संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया? भाग जो है ये आपके पास, सॉरी यहाँ पर राइट आंसर इसका भाग चार ए रहेगा और आर्टिकल 51 ए में इसका वर्णन किया गया है। तो तेरह का आंसर जो है हमारे पास रहेगा राइट आंसर डी रहेगा। चौदह नंबर प्रश्न पूछा था, भारतीय राजनीतिक प्रणाली की निम्नलिखित में से कौन सी सबसे अच्छी विशेषता है? Which one of the following is the best characteristics of Indian political system? तो चौदह नंबर का जो राइट आंसर है that is parliamentary republic. Parliamentary संसदीय गणतंत्र का अर्थ क्या है? जहां पर हेड ऑफ द स्टेट जो है लोगों द्वारा डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तौर पर चुना जाता है। तो head of the state president जो है इंडिया में लोगों द्वारा चुना जाता है। पंद्रह नंबर प्रश्न जो पूछा गया था, पंद्रह नंबर प्रश्न आप लोगों से पूछा गया था, which of the following statement is correct regarding the money bill in the Indian legislature? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा पंद्रह नंबर क्वेश्चन का that is B, it can only be introduced in Lok Sabha, इसे केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है, ये इसका हंड्रेड वन परसेंट राइट आंसर है। सोलह नंबर प्रश्न पूछा था, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? अगर आपने मेरी इंडियन पॉलिटी की वीडियो देखी होगी तो वहीं से सारे प्रश्न रिपीट हुए हैं। Who is the ex officio chairman of Rajya Sabha? तो इसका राइट आंसर है भारत के उपराष्ट्रपति। तो सोलह का जो राइट आंसर है that is C, ex officio chairman होते हैं और इनको जो है, जो है राज्यसभा के उपराष्ट्र, राज्यसभा के पदेन सभापति होने के नाते इनको वेतन और भत्ते मिलते हैं। सत्रह नंबर प्रश्न पूछा था, वर्तमान समय की पंचायती राज संस्थानों का जन्म किस संवैधानिक संशोधन के कारण हुआ है? Which constitutional amendment led to the birth of Panchayati Raj system? तो ये था हमारे पास जो है जो 17 का यहाँ पर आंसर रहेगा हमारे पास वो है सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, जिसने जो है पंचायती स्तर जो है गांव स्तर पर और शहरी स्तर पर पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को स्थापित किया। 17 के बाद है 18 नंबर प्रश्न। 18 नंबर प्रश्न पूछा था in which year did the South Asian Association SAARC regional corporation SAARC came into being. तो इसका जो राइट आंसर है 18 का that is सी, 1985 में सार्क की स्थापना हुई थी। 19 नंबर प्रश्न जो पूछा गया था who devise the Saptanga theory, who devise the Saptanga theory of state. तो सप्तंगा थ्योरी जो है सप्त अंग जो राज्य के सिद्धांत के दिए हैं वो दिए हैं कौटिल्य ने। राइट आंसर 19 का जो है यहाँ पर सी रहेगा। 20 नंबर प्रश्न पूछा था रॉबर्ट नोजिक के जो के कार्य को आप किस प्रकार की विचारधारा के तहत वर्गीकृत करेंगे, under which school of thought could you classify Robert Nozick. तो रॉबर्ट नोजिक को हम क्लासीफाई करेंगे, इसका आंसर रहेगा B, the libertarian school of thought में आते हैं ये, लिबर्टेरियन स्कूल ऑफ थॉट में आते हैं रॉबर्ट नोजिक। तो राइट आंसर 20 का बी रहेगा। 21 नंबर प्रश्न पूछा गया था बांग्लादेश का लिबरेशन युद्ध किस वर्ष लड़ा गया, in which year was the Bangladesh liberation war was fought. तो 21 जो प्रश्न पूछा गया है इसका जो आंसर रहेगा हमारे पास that is a 1965 में ये लड़ा गया था। 22 अरस्तु के अनुसार किस प्रकार की सरकार की विकृति लोकतंत्र की उत्पत्ति की ओर ले जाती है, according to Aristotle perversion of which form of government leads to genesis of democracy. तो 22 का जो राइट आंसर है that is सी, वो मानते हैं कि ओलिगार्की का जो विकृत लोकतंत्र उत्पत्ति की ओर ले जाती है ये, ठीक है, सी आंसर रहेगा। 23 नंबर प्रश्न, which political scientist among the following coined the term Congress system in 1960। तो कांग्रेस सिस्टम जो टर्म कॉइन की गई है ये की गई है रजनी कोठारी के द्वारा। तो आपने याद रखना है 23 का राइट आंसर जो है डी रहेगा हमारे पास, रजनी कोठारी जो है 23 का आंसर रहेगा। 24 नंबर प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से किस चुनाव के लिए एकल हस्तांतरणीय मत के माध्यम से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली को नहीं अपनाया जाता है? The electoral system of proportional representation system through the means of single transferable vote is adopted for which of the following election in India. तो ये किया जाता है 24 का राइट आंसर जो रहेगा हमारे पास वो रहेगा हमारे पास, जिसमें जो है single transferable vote is not adopted लिखा है। तो जो वो ये मेथड यूज किया जाता है मेंबर ऑफ लोकसभा के लिए, जिसमें जो है सिंगल जो है ट्रांसफरेबल वोट को अडॉप्ट नहीं किया जाता है और ना ही proportional representation. Proportional representation system means plus single transferable को यूज किया जाता है प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने के लिए। यहाँ पर 24 का राइट आंसर रहेगा डी, जो है मेंबर ऑफ, इनको फर्स्ट पास the post के द्वारा इलेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 25 नंबर पूछा गया था, which political scientist among the following classified the concept of liberty into two component positive and liberty. ये अगर आपने मेरा वीडियो लेक्चर देखा होगा तो उसमें भी था ये। 25 नंबर प्रश्न का जो उत्तर है that is, that is जो है इजे बर्लिन। इजे बर्लिन के बाद अगर कोई नेगेटिव और जो है लिबर्टी को पॉजिटिव और नेगेटिव में करते हैं तो वो है जे एस मिल, लेकिन उनकी लिबर्टी जो है नेगेटिव ही है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर 25 का ए रहेगा। पच्चीस का आंसर जो है ए है, इजा बर्लिन जो है इसका राइट आंसर है। 25 नंबर का इजा बर्लिन राइट आंसर है। 26 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने निम्नलिखित में से किस विद्वान ने वितरणात्मक न्याय सामुदायिक आलोचना का श्रेय दिया था? To whom of the following scholar is the communitarian critique of distributive justice. तो 26 का जो राइट आंसर है that is D Robert Nozick जो है इसका राइट आंसर है वन वन परसेंट। फिर 27 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, राज्य नीति का निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान में गृहीत किया गया है? Directive principle of state policy has been borrowed from which country constitution. तो ये बिल्कुल ईजी है, ये लिया गया था कहाँ से? कनाडा से लिया था। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है that sorry that is जो है that is sorry the right answer of this question is Republic of Ireland. Sorry miss confusion हो गया था, हंड्रेड परसेंट श्योर हूं मैं। इसका राइट आंसर जो है आयरलैंड से हमने directive principle of state policy लिए थे, जो भाग चार जो है अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में हमने दिए हैं। राइट आंसर यहाँ पर जो है आयरलैंड आयरलैंड रहेगा। ट्वेंटी सेवन का था आंसर डी। और ट्वेंटी एट नंबर जो प्रश्न है हमारे पास that is उपयोगितावाद के दर्शन के संस्थापक का पिता कौन है? Who is the founder father of philosophy of utilitarianism. तो 28 का राइट आंसर है हमारे पास बी, जर्मी बेंथम जो है इसके फादर माने जाते हैं उपयोगितावाद की, और जे एस मिल भी इससे संबंधित है। 29 नंबर आंसर जो है निम्नलिखित सिद्धांतकारों में से कौन रूलिंग क्लास की बात करता है? Who among the following theorist author of ruling class. 29 का जो राइट आंसर है that is B, Gaetano Mosca जो है ये पुस्तक लिखते हैं, द रूलिंग क्लास जो है इनकी पुस्तक है। Among the following political concept which one of propounded by Robert Dahl. तो रॉबर्ट डाहल ने जो शब्द दिया है that is polyarchy. तीस का जो राइट आंसर है that is a, thirty का राइट आंसर जो है हमारे पास रहेगा। तीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर रहेगा हमारे पास पॉलियार्की बहुशासन। इकतीस नंबर प्रश्न पूछा गया था, the voting age for Indian citizen was reduced to eighteen from twenty one year which of the following constitution. अगर आपने इंडियन पॉलिटी में देखा होगा तो वहां ये प्रश्न आया था। थर्टी वन का जो है राइट आंसर ए है, सिक्सटी फर्स्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। तो राइट आंसर इसका जो है ए है, इकसठवां संवैधानिक संशोधन। थर्टी टू नंबर प्रश्न, किस अनुच्छेद के द्वारा भारत के अंदर सामान्य आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? तो जनरल इमरजेंसी जो है थर्टी टू का जो राइट आंसर रहेगा that is जो है आपके पास आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स। इसमें जो है जनरल हम जो है आपातकाल जिसको राष्ट्रपति शासन प्रेसिडेंट रूल वो हम लागू कर सकते हैं। थर्टी थ्री जो है क्वेश्चन पूछा गया था, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किसके नेतृत्व में किया गया था? थर्टी थ्री का जो राइट आंसर है that is B, BP Mandal nineteen seventy nine में बीपी मंडल जो है इसका राइट आंसर रहेगा। थर्टी फोर नंबर प्रश्न, किसने यह तर्क दिया कि राज्य को व्यक्तियों के स्वाभिमानी कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए? तो थर्टी फोर का जो राइट आंसर रहेगा that is सी, ये जॉन स्टुअर्ट मिल ने कहा था। थर्टी फोर का राइट आंसर सी रहेगा हमारे पास। थर्टी फाइव नंबर प्रश्न पूछा था, who amongst of the following philosopher said man is born free and yet he is everywhere in chain, those who think themselves the master of other are indeed greater slave than they.
तो 35 का जो हमारे पास राइट आंसर है that is C, Jean Jacques Rousseau ने ये कहा था कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होते हैं लेकिन वह स्वतंत्र जंजीरों में जकड़े हैं, ये कहा गया था जीन जैक्स रूसो के द्वारा। अब जो है एक्रोनिम पूछा गया है पोस्ट कॉर्ब, ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से पूछा गया है, कॉइंड बाय लूथर गुलिक ये स्टैंड करता है। तो 36 का जो राइट आंसर है that is A, P से प्लानिंग, ओ से ऑर्गेनाइजेशन, एस से स्टाफिंग, डी से डायरेक्टिंग, को से कोऑर्डिनेटिंग, are से रिपोर्टिंग एंड बी से बजटिंग, ये जो है इसका राइट आंसर रहेगा। सेवन का जो नेक्स्ट जो प्रश्न जो हमारे पास पूछा गया है, next question 37 number question जो पूछा गया है, the doctrine doctrine of Hindu Hindutva was expounded by, तो ये इसका राइट आंसर है हमारे पास बी डी सावरकर। 37 का राइट आंसर जो है ए रहेगा हमारे पास। 38 नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया था हमारे से HPU entrance political science में, what is the difference between sex and gender, तो 38 का जो राइट आंसर रहेगा that is C, sex is genetic, gender is political. ठीक है, तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर 39, 39 में हमें से पूछा गया था HPU Political Science Entrance, निम्नलिखित में से कौन सी राज्य की विशेषता नहीं है, which of the following is not a characteristic of feature of state. तो 39 का जो राइट आंसर रहेगा हमारे पास that is D, गणतंत्र जो है डेमोक्रेसी, ये जो है इसका राइट आंसर रहेगा। 40 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन शास्त्रीय उदारवाद का मार्गदर्शक, who among the following is the pioneer of classical liberalism. तो 40 का जो राइट आंसर है that is B, John Locke को फादर ऑफ क्लासिकल लिबरलिज्म कहा जाता है, राइट आंसर बी होगा इसका। 41 नंबर प्रश्न जो पूछा गया है निम्नलिखित विकल्पों में से राजनीतिक विज्ञान का सबसे सही विवरण चुने, among the following option select the most accurate description of political theory. तो 41 का जो राइट आंसर रहेगा यहां पर मैं जो है श्योर नहीं हूं, मोस्ट एक्यूरेट जो, जो ये है, अगर आपको इसका एग्जैक्ट आंसर आता है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया था 42 नंबर प्रश्न पूछा गया था, what is the meaning of positive rights, identify the correct one. तो 42 का जो राइट आंसर है that is a, ए जो है they require the state to do something in order to enable full fuller enjoyment. तो ठीक है, 42 का राइट आंसर ए रहेगा। 43 नंबर प्रश्न पूछा था what kind of a view of state does social contract theory produce, सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का राज्य के बारे में किस प्रकार का दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है। 43 का जो हमारे पास राइट आंसर रहेगा that is B, divinely ordained, uh, ordained view of the state, B जो है राज्य का दैवीय रूप में निर्धारित दृष्टिकोण। फिर जो है 44 नंबर प्रश्न पूछा गया था, आपने मैच करना था, correctly match the following author with their respective work. तो 44 का जो हमारे पास राइट आंसर है that is B, जहां पर जो है एक जो है थॉमस हॉब्स जो है लेवियाथान लिखते हैं और जो है फिर जॉन स्टुअर्ट मिल जो ये लिखते हैं ऑन लिबर्टी को। उसके बाद जो है कार्ल मार्क्स लिखते हैं क्रिटिक ऑफ गोथा प्रोग्राम और हन्ना अरेंट जो है इनका जो वर्क है that is origin of totalitarian. तो राइट आंसर बी रहेगा, 44 का राइट आंसर बी रहेगा। 45 नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया था, आंतरिक संप्रभुसत्ता का अर्थ क्या है? What does internal sovereignty employ? तो 45 का जो राइट आंसर है that is B, राज्य के पास अपनी सीमाओं के भीतर सर्वोच्च अधिकार है। The state possess supreme authority within its जो है बॉर्डर जो है इसके अंदर। 46 नंबर प्रश्न, सरकारिता की अवधारणा निम्नलिखित में से किस सिद्धांतकार ने दी? The concept of governmentality is associated with. 46 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is C, Michel Foucault जो है इसकी बात करते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर जो 46 का है that is Michel Foucault. Next जो क्वेश्चन है पूछा गया इसमें 47, कट्टरपंथियों की नारीवादियों का तर्क है कि राज्य डैश डैश शक्ति का प्रतिबिंब है। Radical feminist argue that state power is reflective dash dash dash. तो 47 भी मैं श्योर नहीं हूं, अगर आप जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। नेक्स्ट 48 नंबर प्रश्न पूछा गया था, which of the following generation of right does cultural right and minorities represent? तो 48 का जो राइट आंसर है that is B, second generation of right. 48 का जो राइट आंसर है that is B, दूसरी पीढ़ी का अधिकार। 49 नंबर प्रश्न पूछा था, समाज को राज्य, अ, समाज को राज्य के जबरदस्ती अधिकार के बिना संगठित किया जाना चाहिए, निम्नलिखित में से कौन सी राजनीतिक विचारधारा? Society ought to be organised without the coercive authority of the state, which one of the following political ideology uphold such a state point. 49 का जो राइट आंसर रहेगा ये भी श्योर नहीं हूं मैं, अगर आप जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करें कमेंट बॉक्स में जाकर। 50 नंबर प्रश्न जो पूछा गया था, किसने राष्ट्रों को काल्पनिक जो है समुदायों के रूप में परिभाषित किया? Who define nation to be an imagined community. तो इमेजिन्ड कम्युनिटी की बात करते हैं बेनेडिक्ट एंडरसन। 50 का जो राइट आंसर रहेगा that is D, Benedict Anderson जो है इमेजिन्ड कम्युनिटी जो है की बात करते हैं, इनकी पुस्तक भी है। 51 नंबर प्रश्न पूछा गया था आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा वर्ग शासन के एक गैर आक्रामक साधन का प्रतिनिधित्व करती है? Which of the following concept represent the non coercive instrument of class rule. 51 का जो राइट आंसर है that is C जो है, sorry that is C, police जो है, ठीक है, पुलिस जो है इसका राइट आंसर है, concept of non coercive instrument of class rule जो है सी। 51 का राइट आंसर सी है। 52 नंबर प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन उदारवाद का मौलिक नियम नहीं है? Which of the following is not a fundamental tenet of liberalism. तो 52 का जो राइट आंसर है that is a, ए जो है man is a emotional creature, इसकी बात ये नहीं करते हैं। 52 का आंसर ये रहेगा। 53 पूछा गया था, the principle of justice as formulated by John Rawls is argued upon the requirement of dash dash, identify the correct option. तो 53 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is D, difference principle की बात करते हैं जॉन रॉल्स। 53 का राइट आंसर जो है क्या रहेगा?
53 का राइट आंसर रहेगा डी, अंतर सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन 54 नंबर प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन यूटोपियन समाजवाद का समर्थक, who among the following is the proponent of utopian socialism. तो 54 का जो राइट आंसर है that is B, Robert Owen जो है यूटोपियन सोशलिज्म की बात करते हैं। 55 नंबर प्रश्न पूछा था, आनुपातिक प्रतिनिधित्व का रूप ले सकता है, proportional representation system may take form of. तो 55 नंबर का जो आंसर है that is सूची प्रणाली जो है, सूची प्रणाली का दूसरा जो रूप है लिस्ट सिस्टम जो है, इसमें आप यूज कर सकते हैं। बहुत सारे देशों में प्रतिनिधियों को चुनने के लिए यूज की जाती है। 56 the legal theory of rights believes in, अधिकारों का वैधानिक सिद्धांत मानता है। 56 का जो राइट आंसर है that is A, rights are created by the state, अधिकार राज्य द्वारा बनाए जाते हैं। 57 नंबर प्रश्न, हॉब्स के अनुसार जीवन प्रकृति अवस्था में, तो according to Hobbes life in the state of nature. 57 का जो राइट आंसर है that is सी, गरीब, एकांत, बुरा, क्रूर और छोटा, poor, solitary, nasty, brutish and short. 58 number question, the concept of four pillar state was advocated by. 58 का जो राइट आंसर है that is Ram Manohar Lohia. 58 का जो है राइट आंसर जो है हमारे पास रहेगा ए, इसका जो है राइट आंसर जो है हमारे पास चार स्तंभ राज्य की बात जो है राम मनोहर लोहिया जी करते हैं। 59 नंबर क्वेश्चन पूछा था, the concept of aparigraha in Gandhi Satyagraha applied to, aparigraha की अवधारणा को लागू किया गया। 59 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा that is a, गैर अधिकार के लिए, नॉन पोजेशन के लिए इसका जो है यूज किया गया। 60 नंबर प्रश्न पूछा गया था, द लाइफ डिवाइन किसकी प्रसिद्ध रचना है? The life divine is a famous work of. 60 का जो राइट आंसर रहेगा हमारे पास that is B, Aurobindo Ghosh ने जो है लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक लिखी है। ठीक है, 61 नंबर प्रश्न जो पूछा है, जॉन रॉल्स द्वारा अपनी पुस्तक 1971 ए थ्योरी ऑफ जस्टिस में दिए गए न्याय के दो सिद्धांतों में प्रथम सिद्धांत द्वारा विशेष रूप से क्या सुरक्षित है? तो 61 का जो हमारे पास राइट आंसर है that is a, इसमें सुरक्षित है जस्टिस और न्याय। 61 का राइट आंसर जो है ए रहेगा। 62 नंबर प्रश्न जो पूछा गया था, ये पूछा गया था कि which article in Indian constitution guarantee right to constitutional remedy. अगर आपने मेरी इंडियन पॉलिटी का लेक्चर देखा होगा तो उसमें भी ये प्रश्न आया है। संवैधानिक उपचार के अधिकार की गारंटी भारतीय संविधान का अनुच्छेद कौन सा देता है? अनुच्छेद 32 जो है हाई कोर्ट को इजाजत देता है और आर्टिकल दो दो सॉरी सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 32 और 226 आर्टिकल जो है हाई कोर्ट को अनुमति देता है। तो 62 का जो राइट आंसर है that is D जो है हमारे पास अनुच्छेद 32। 63 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, Joe Biden the president of United States of America belong to which major political party. तो 63 का जो राइट आंसर रहेगा हमारे पास that is C, libertarian party से ये संबंध रखते हैं। इसका जो है राइट आंसर है C, libertarian party. 64 number प्रश्न पूछा था, चिपको आंदोलन protested against which one of the following activity. Chipko आंदोलन निम्नलिखित में से किस गतिविधि का विरोध किया गया? 64 का जो राइट आंसर रहने वाला है 101% that is C, पेड़ों की कटाई से संबंधित था, ये फेलिंग ऑफ ट्री से संबंधित था। ठीक है, 65 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग सार्क का सदस्य नहीं है?
Which of the following is country is not a member of South Asian Association for Regional Cooperation? तो 65 का जो राइट आंसर हमारे पास रहने वाला है that is B, Myanmar जो है। अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो उसमें ये प्रश्न भी आया हुआ है। 66 number question, who has the power to summon and prorogue the Lok Sabha? Lok Sabha को बुलाने और सत्रावसान करने की शक्ति किसके पास है? तो 66 का जो राइट आंसर है that is A, president of India. Article 108 के अंतर्गत यह ज्वाइंट सेशन भी बुला सकते हैं और जब लोकसभा का फर्स्ट सेशन होते हैं तो उसकी अध्यक्षता भी यही करते, अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर करते हैं लेकिन उसमें भाषण देते हैं प्रथम। 67 नंबर प्रश्न पूछा गया था आपसे, which article of constitution declare the state is duty bound to promote the spread of Hindi language? संविधान का कौन सा अनुच्छेद घोषित करता है राज्य हिंदी भाषा के प्रसार को बढ़ावा देने के लिए बाध्य है? तो 67 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is C, article 351 ये बात करता है। तो इसका राइट आंसर जो है हमारे पास क्या रहेगा, आर्टिकल 351 जो है राइट आंसर रहेगा हमारे पास, 351 सी। 68 नंबर प्रश्न पूछा था, निम्नलिखित में से कौन हंस जे मॉर्गेंथू के यथार्थवाद का मूल सिद्धांत नहीं है? Which following is not the basic principle of Hans J Morgenthau realism? तो 68 का जो राइट आंसर है that is D, ठीक है। Politics is govern by universal moral value, ये नहीं है इसमें, बाकी जो है सारे के सारे हैं वो जो है ये मानते हैं politics is rooted in human nature, politics is autonomous, national interest defined in terms of power, politics is govern by universal moral value, ये नहीं, इसकी बात वो नहीं करते हैं। 69 जो प्रश्न पूछा था, किस राजनीतिक दार्शनिक ने कहा राज्य पृथ्वी पर ईश्वर की यात्रा है? Which political philosopher said state is the march of God on the earth? तो ये कहा गया था किसके द्वारा? 69 का राइट आंसर है हमारे पास डी, ये कहा गया था हीगल के द्वारा। हीगल ने ये कहा था राज्य जो है धरती पर ईश्वर की यात्रा है। 70 नंबर प्रश्न, which commission was established to review the working of the constitution of India in year two thousand, uh, two thousand seventeen का जो 70 का जो राइट आंसर है that is C, जो है बैंक, वेंकटचलैया जो है कमीशन जो है वेंकटचलैया जो आयोग है ये जो है 2000 में भारत में संविधान की कामकाज की समीक्षा के लिए जो है आयोग स्थापित किया गया था। 71 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने उदार लोकतंत्र को विश्वव्यापी विजय को इतिहास का अंत बताया? Which one of the following describe the world wide triumph of liberal democracy as the end of history? तो 71 का जो राइट आंसर हमारे पास रहने वाला है that is C, Francis Fukuyama की पुस्तक है ये the end of history and last man, जिसमें वो जो है ट्रम्प ऑफ लिबरल डेमोक्रेसी की बात करते हैं। 72 नंबर प्रश्न पूछा गया था, in which context is the term G four countries used? अगर आपने मेरी पॉलिटिकल साइंस की वीडियो देखी है तो उसमें ये प्रश्न मैंने आपको सॉल्व करके दिया है। 72 नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है B, it is used for India, Japan, Brazil and Germany as they are supporting each other in the bid for permanent seat of UN Security Council. 72 का राइट आंसर बी है, 101% श्योर राइट आंसर बी जो है इसका है 72 का।
73 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, Shanti Parva primarily deals with the discourse of. तो 73 का जो राइट आंसर है that is A, duties of the king and obligation of the subject, राजा के कर्तव्य और प्रजा के दायित्व के ऊपर। 73 का राइट आंसर ये रहेगा। 74 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, who among the following said the caste system is a negation of democracy. तो 74 का जो हमारे पास राइट आंसर रहने वाला है that is A, doctor B R Ambedkar ने यह कहा था कि जाति व्यवस्था लोकतंत्र का निषेध है, ये कहा गया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा। 75 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले स्वराज की अवधारणा को सामने रखा? Which among the following first put the forward the concept of Swaraj. 75 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is D, BG Tilak, जो है बाल गंगाधर तिलक ने सबसे पहले कॉन्सेप्ट को लाया है। 76 नंबर प्रश्न पूछा था, किसने कहा अपनी प्रजा के सुख में राजा का सुख है, उनके कल्याण में उसका कल्याण। Who said in the happiness of his subject lies the king happiness, in their welfare of its welfare. 76 का जो राइट आंसर है हमारे पास 76 का that is C. सी जो है कौटिल्य जो है इसका राइट आंसर है, Kautilya is right answer of 76। 77 number question, यह कथन की समाज के बिना एक आदमी या तो जानवर है या भगवान, ये किसने कहा था? The statement a man without society is either beast और गॉड। तो ये फेमस लाइंस है एरिस्टोटल्स के, अरस्तु की। 77 का जो हमारे पास राइट आंसर रहने वाला है that is C, Aristotle ये कहते हैं। Who among the following is the author of the wretched of the earth. 78 जो है the wretched of the earth, इसके जो लेखक है 78 के वो है फ्रांट्ज़ फैनन ने लिखी है रेस्ट ऑफ द अर्थ पुस्तक, जो है इसका राइट आंसर है बी। 79 नंबर क्वेश्चन जो पूछा गया था, which political thinker advocating plural voting और to higher education, higher educated citizen. 79 का जो राइट आंसर है that is C, J S Mill plural voting की बात करते हैं एजुकेटेड सिटीजन के लिए। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा सी, जो है उच्च शिक्षित नागरिकों को बहुल मतदान का प्रावधान जो है जे एस मिल ने किया था। 80 क्वेश्चन पूछा गया था, अवैध रूप से हिरासत में लिए गए व्यक्ति को रिहा करने के लिए न्यायालयों द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी रिट जारी की जाती है? Which of the following writ is issued by the court for release of a person unlawfully. तो 80 का राइट आंसर, अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो उसमें भी ये प्रश्न आया हुआ है। 80 नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर है हेबियस कॉर्पस, जो H M P C Q का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है that is habeas corpus C, बंदी प्रत्यक्षीकरण जो है इस बात का वो करता है। सेवन एटी वन नंबर प्रश्न, भारत का एकमात्र राज्य जिसमें समान नागरिक सहायता, the only state in India which is a uniform civil code. तो 81 का जो राइट आंसर रहेगा हमारे पास that is सी, गोवा जो है एकमात्र एक ऐसा स्टेट है जहां पर जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड है, जो आर्टिकल 44 में है directive principle of state policy में, ठीक है। 82 नंबर क्वेश्चन पूछा था, सत्ता के पृथक्करण का सिद्धांत का श्रेय मॉन्टेस्क्यू को दिया जाता है, एक संवैधानिक सरकार के अंदर दो उनके प्रसिद्ध काम थे जिनका नाम, ठीक है। तो मॉन्टेस्क्यू का जो दो काम है, ठीक है, इसका जो राइट आंसर है 82 का जो राइट आंसर है that is A spirit of law, ठीक है। तो which appeared in his with his constitutional the doctrine of separation of power जो इन्होंने दिए था the spirit of laws में दिए थे। इसके अलावा ये पुस्तक भी लिखते हैं सेपरेशन ऑफ पावर। तो 82 का राइट आंसर जो है हमारे पास रहेगा ए, राइट आंसर रहेगा A spirit of laws. 83 number question है, भारत में राज्य की राजनीति के क्षेत्र के मार्गदर्शन के रूप में किसे माना जाता है? Who is considered the pioneer in the field of state politics in India. तो 83 का जो राइट आंसर रहेगा हमारे पास that is जो है, यहाँ पर जो इसका राइट आंसर रहेगा that is Iqbal Narayan, 101% sure, ठीक है। पायनियर जो स्टेट पॉलिटिक्स के पायनियर है वो इकबाल नारायण है। This is the 101% right answer है ये यहाँ पर। 83 का राइट आंसर जो है 83 का डी रहेगा right answer Iqbal Narayan. 84 number प्रश्न पूछा था, John Locke two treatise of civil government was developed as a critique of. तो 84 का जो राइट आंसर रहने वाला है that is A Robert Filmer Patriarchia. Robert Filmer की पैट्रियार्किया जो है जॉन लॉक ने सिविल सरकार के दो प्रकरण किसकी आलोचना के लिए जो है इन्होंने लिखे थे, तो इन्होंने जो है ये ऐसे किए थे। 85 नंबर क्वेश्चन पूछा था, एटीन अठारहवीं शताब्दी के राजनीतिक विचारक द्वारा दी गई कौन सी अवधारणा लोकप्रिय प्रभुसत्ता के विचार को अभिव्यक्त करती है? Which of the following concept given by the eighteen century political thinker and expression of idea of popular sovereignty. तो पॉपुलर सोवरेनिटी की बात करते हैं, जनरल will दिया गया था जीन जैकेस रूसो के द्वारा, जो एक्चुअल will और रियल will का मिश्रण है। तो राइट आंसर जो है 85 का हमारे पास यहाँ पर बी रहेगा। 85 का एग्जैक्ट आंसर जो है बी है। 86 क्वेश्चन जो है पूछा गया था, सरकारी नीति के निर्माण और कार्यान्वयन को प्रभावित करने का प्रयास करके ऐसे संगठन जो लोगों के समूह के सामान्य हितों का अनुसरण करता है उन्हें कहा जाता है। तो 86 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is जो है यहाँ पर मैं 101% श्योर नहीं हूं, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जो है यहाँ पर बी जो है इसका राइट आंसर होना चाहिए। इसका राइट आंसर जो है बी होना चाहिए। कौन से क्वेश्चन का? 86 का जो राइट आंसर है that is B होगा। ठीक है। 87 नंबर प्रश्न पूछा गया था, the first country in the world to introduce the right of information was, सूचना के अधिकार को लागू करने वाला विश्व का पहला देश था। तो 87 का जो राइट आंसर है that is C, Sweden में आरटीआई का कॉन्सेप्ट सबसे पहले लाया गया था। तो 87 का राइट आंसर जो है हमारे पास सी रहेगा। 88 नंबर प्रश्न पूछा गया था, संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। अगर आपने मेरा इंडियन पॉलिटी का लेक्चर देखा होगा तो उसमें मैंने ये बताया हुआ है, the chairman of public account committee of the parliament is appointed by. तो 88 का जो राइट आंसर है that is A, speaker of Lok Sabha इनको अपॉइंट करते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष इनको अपॉइंट करते हैं। 89 नंबर प्रश्न पूछा है, who said power corrupts and absolute power corrupts absolutely. बहुत फेमस कोटेशन है ये, किसने कहा सत्ता भ्रष्ट करती है और पूर्ण सत्ता पूर्ण तौर पर भ्रष्ट करती है। 89 का जो राइट आंसर है that is सी, ये कहा था लॉर्ड एक्टन ने कि power corrupts but absolute power corrupt absolutely. 90 number प्रश्न पूछा गया था, rule of law was propounded by the term system rule of law. तो रूल ऑफ लॉ को प्रोपाउंड किया गया था किसके द्वारा? ए वी डाइसी के द्वारा प्रोपाउंड किया गया था। 90 का आंसर जो है क्या रहेगा हमारे पास? ए वी डाइसी ने जो है कानून का नियम दिया है।
91 क्वेश्चन जो पूछा गया था इसमें वो पूछा गया था राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसको देते हैं? The president of India gives its resignation to. बहुत इजी इंडियन पॉलिटी में मैंने बताया था आप लोगों को। 91 का जो राइट आंसर था वो था सी, वाइस प्रेसिडेंट को, ये अपना जो है सी इसका राइट आंसर है। राष्ट्रपति अपनी इस्तीफा जो है उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। 92 नंबर प्रश्न पूछा गया था the council of minister in parliamentary type of government can remain in office till enjoy the support of. तो 92 का जो राइट आंसर है that is D, majority of member in the lower house of parliament. तो 92 का राइट आंसर जो है हमारे पास क्या रहने वाला है, डी, संसद के निचले सदस्यों का बहुमत। 93 नंबर प्रश्न पूछा गया था राज्यपाल की नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी आवश्यक योग्यता नहीं है, which of the following is not an essential qualification appointment as a governor. तो 93 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is B, he should be a domiciles of the state to which is being appointed. ऐसा नहीं है कि वो उस राज्य का अधिवासी होना चाहिए जहां वो जो है गवर्नर अपॉइंट किया जाए, तो इसका राइट आंसर बी रहेगा। 94 नंबर क्वेश्चन पूछा था which of the following statement is not true, तो आपको स्टेटमेंट दी है। 94 का राइट आंसर जो रहेगा हमारे पास डी, ये जो है ट्रू नहीं है। The phrase social economic and political justice in Indian constitution has been borrowed from Russian revolution, ये बिल्कुल सही नहीं है। ठीक है, ninety eight number, sorry, ninety five number प्रश्न पूछा था प्रस्तावना में निम्नलिखित शब्दों का सही क्रम है, तो the correct sequence of the following words in preamble. तो ये जो है सिंपल फॉर्मूला है जे एल ई एफ, आपने याद रखना है। 95 का जो राइट आंसर है that is B, sovereign socialist secular and democratic republic जो है आपने याद रखना है। 96 नंबर प्रश्न, प्रस्तावना में जो समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व के आदर्शों को कहां से लिया गया है? The ideas of liberty, equality and fraternity in preamble have been taken from. तो 96 का जो हमारे पास राइट आंसर है that is French revolution, ये फ्रांसीसी क्रांति से हमने ये जो है आदर्श लिए हैं। 97 नंबर प्रश्न पूछा गया था which of the following statement is are true, निम्नलिखित में इसके कौन से कथन सत्य है? तो 97 का जो राइट आंसर है हमारे पास that is D, ये सारी की सारी स्टेटमेंट जो है सही है। India's membership of Commonwealth nation, Indian membership, तो 97 का जो आंसर है that is D रहेगा। 98 नंबर प्रश्न पूछा था which is the meaning of equality in Indian constitution, तो 98 पूछा गया था भारतीय संविधान में समानता का क्या आशय है, तो 98 का जो राइट आंसर है that is C, समाज के किसी भी वर्ग को विशेषाधिकारों का अभाव, बिना किसी भेदभाव के सभी व्यक्तियों के लिए प्राप्त अवसरों का प्रावधान, absence of special privilege to any section of society and provision to adequate opportunity for all individual without any discrimination. 99 number प्रश्न जो पूछा गया था भारतीय संविधान में निहित कर्तव्य, निहित दर्शन विस्तृत संकल्प में काफी पहले ही शामिल हो गया था, जिसे संविधान सत्र के 13 दिसंबर 1946 को पेश किया गया। The philosophy underlying Indian constitution was embodied quite early in the objective resolution which was moved in the first session of constituent assembly on 13 December 1947।
तो 99 का जो राइट आंसर है ए, जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लाया गया था, जिसको जो है फिलोसफी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, ये जो है लाया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। 100 नंबर जो प्रश्न पूछा गया था, लास्ट प्रश्न जो है HPU एंट्रेंस 2022 का, निम्नलिखित में से किसे संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया जाता है? Which of the following is described as soul of the constitution. तो 100 का जो राइट आंसर है दैट इज डी, प्रियम्बल को जो है इसको जो है कहा जाता है सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, इसको जो है कहा जाता है सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो 100 का जो राइट आंसर है that is D. Thank you very much.